शेहर के एतिहासिक गाही मैदान में अखिल भारतिय प्रास्मिक सिक्षक संग के 28 वा दो दिवस्ये शिक्षा सिक्षक सम्मेलन का शुभारम शनिवार को हुआ कारिकरम का उद्घाटन देश के ग्रेह मंत्री राजना सिंग एवं अन्नी आगत असिक्षक ने दीप प्रजिलित कर किया इस मौके पर केंदिये स्वास्ट राज्य मंत्री अश्वनी चौबे कृषिमंदी डाक्टर प्रेम कुमार बिहार सरकार के लोक्ष्वास्ट अवियंतर मंत्री विनोध नरायन ज्जा प्रास्मिक सिक्षक संग के राष्टी आध्यक्ष रामपाल सिंग संग के बिहार परदेश के आध्यक्ष ब्रजनंगन सर्मा सहित कई गान्यमान लोग उपस्तित है गृमंती राजना सिंग का स्वागत मंच पर शिच्चको ने फूल माला पहना कर किया इस मौके पर खुले मन से लोगों को संबोधित करते हुए ग्रेहमंती राजना सिंग ने कहा कि आतंगवाद के मुद्य पर दुनिया के सभी देशों को एकजुट होना चाहिए एक सबस्दो मुद्य कर रहे हैं ने कि अन्दर इस आतंगवाद को शिकंद देने के लिए हमारे सेना और सुरक्सा के जवाद जो कुद्धी कर रहे हैं उसकी जितनी भी सराहना की जाईवा कम है और एक मारसा आपको और इस साथ दिन में जिलाना चाहता हूँ क्या सुस्ट रहेगा चाहे जो ही कीमत चुपानी पड़ेगी हम लोग बहन वायो इस देश का मस्टक दुनिया में किसी भी सूरत में निशार नहीं होने देगे सराही व भारत का मस्टक जाईवा अब एक बार अब हाद में जो कुछ भी तर्टना हुई है चीन में पाकिस्तान में चीन के दूतावास पर आतंक वादियों ने हमला की मैं इसकी भर्सना करता हूँ और मैं तो यह मानता हूँ कि सारे विश्यो के देशों को एक जुद्ध होकर इस आतंक वाद का मुकाबला करने के लिए एक साथ खाव होना चीन और पहली रार जब मैं 2014 में ग्रेह मंत्री ना तो ऐसे ही सितंबर का महीन आता पाकिस्तान में गोडी चलात है वारे पांची जवानों को 2शी गोडी फोर्स के जवानों को बाढ़रा मैं तेरिमीन के परदे पर रात को देखा तो मैंने 12शी गोडी फोर्स के महांदे लेक चा की उखिते हैं मैंने पूछा कि हमें क्या देख रहा हूँ उन्हों निकात साथ या कटना सही है बहुत दुखत है दुरबाद के बोड़ है तो मैं निकात हमारी फोर्स ने क्या कि उन्हों निकात साथ हम लोगों ने सौलह बार सफेज जंडे लिखाए पाकिस्तान क्योंकि मड़ोसी देश है परंपरा चलिए आ रहे है उसके साथ अच्छे रिष्टे बना कर रखने चीए बहुत अच्छा किया लेकिन आगे चासो चाहते है उन्हों ने का साथ एक बार सफेज जंडे लिखाना चाहते है सफेज जंडे लिखाने का मतलब यह होता है कैए पाकिस्तान ऐ पड़ोसी तुम्हारे साथ हम लगना नहीं चाहते है मिल बैठ कर बाच्छीत करना चाहते है मामले को सुल्याना चाहते है इसमें किशी को कोई आपक देगी मैंने पुछा नहीं चाहते है लेकिन उधर से एक भी गोली चल जाती है तो भारत की गोलियों को किना नहीं जाना चाहिए वहनिवायों तो सुल्द्छा का जहांतक सुल्द है भारत सुल्द्छित रहे है भारत के आपमान से शान पर Cup में ड़ल स्थाफक पंडा जाएगा। इस मौके पर बिहार सरकार के उर्जा मंत्री विजिंद्र परसाद यादव, सांसद हरी मांजी सरगाटी विधायक विनोत कुमार, पावर ग्रिट के प्रबंद निदेशक, स्री आई एस जहासाईट कई गनिमान लोग शामिल हुए जो हम लोग काम कर रहे हैं, इसका दुनिया ने नोटिस लिया, रिन्यूविल एनर्जी में, जो पायंपरे को जाशोत है, उसका तो हमने आपको आपको आखरे देही दिये, आई इसमें एक चीज़ मैं बता दें, हमको गर्व है, कि बिहार का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा और मुझे पूरा विश्वास है, कि जो खेती के लिए रिकल्चर फीडर देना है, उसमें वे बिहार अगरनी रहेगा, हमको पूरा विश्वास है, कि जितना उर्जा की आवसकता होगी, उससे जादे का पैनल हम लगा रहे हैं, ताकि जो एक्स्ट्रा उर्जा होगा, उसक भूगतान उनको होगा, उस राशी को उपियोग होगा, उनके बैंक का रिंग को भूगतान करने के लिए, इसके अलावे हम एक सोलर कुकिंग का योजना ला रहे हैं, ताकि हम वो लगा दें इसी तरह से, तो उसके बाद उनका जो ये उनको जो अभी निलभर रहना पड़ होता है, अब वो लगा देंगे तो उनका जो कुकिंग होगा, इलेट्रिकल कुकिंग होगा, फ्री हो जाए। इसी जो सतना जो जो सक थांट कुछा लोगे एक जो तो प्राइब ओього होगा जो आठीकल को 總 वादी कुछ होगा तो प्राइब को आज भी ने अखा है। कि शती तरह ठाटी हैं UD propose leo handbook, जो ऊचिए कि सी होगा, ने थैसी ने ज Nich leave, को जो एक सताब में और रहे हैं किया दो कि रुखातीजा कि वजय सामे डूमार स्था ड़ा करा लुंद्या को तो वने इसनद्राइब करेंके नियुक्षाल ज्युक्षा से इसको लेकर पटना पुलिस की बरहस्ती रज करने एवं महिला शिपाही की मौत का नियाइद जाच्ची मांग करते हुए मौलिक अधिकार पार्टी के द्वारा शरीवार को गया के गांधी मैदान गेट नमबर पाच पर धरना का किया गया आयोजन इस धरना के माधियन से मौलिक अधिकार पार्टी के निताओं ने बिहार सरकार ने मांग किया है कि पटना में महिला पुलिस कर्मी की मौस के बाद पुलिस लाइन में पुलिस कर्मी दुआरा आक्रोशित आंदोलान करने के दोरान 175 पुलिस कर्मी को बरखास किया गया है जिसे वो अभी लम रत किया जाए आज मौलिक अधिकार पाटी का जो गानी मैदान गेट नमबर पाच को जो धारना एक दिवसिय धारना सांती धारना है और जो पटना में जो महिला पुलिस कर्मी के डेंगू से जो मौत हुई है उसके समरद में और जो 165 पुलिस कर्मी को जो राजिसरकार बरखास किये है अधिकार पाटी ने आज ये धरना दिया है और मैं राजिसरकार से मुखमंत्री मानी मुखमंत्री महोधे से ये मांग करता हूँ कि जो जो सी पुलिस कर्मी पदा गेट एक अधिकारी है उन्हें डेंडित किया जाए कि मेडिया से मैं चाहूंगा कि यह हमारी जो आज मौनिक अजिकार पाटी का जो आज यहां जो एक द्वस्चे धर्ना है उसका समर्थन करें सिंगल पॉइंट कर्स्ट्रक्शन प्राइट हिंटेड एड्रेस कोईरी बारी अपोजित परम व्यान निकेतन स्कूल गया कि यहां फिर ङंट समर्ब पॉइंड कर्क्ति मूण एर्रेस डर्डेर प्र संती हुष एल्ब व्याजिंसेट खस्या अरोगत्र स्थिがस्छ्व एल्जाल शादियोंpresa रसलपूर अपोजित जीडी गोयनका पब्लिक स्कूल गया पतना रोड गया नौव फर्स्ट ताइम इन गया ओफिस अड्रेस सिंगल पॉइंट कंस्ट्रक्शन प्राइबित लिंटेड अड्रेस कोईरी बारी अपोजित परंब्यान निकेतन स्कूल गया कोन्तक नूम्बर 843-454-9676 और 746-283-5223 कोन्तक कोन्तक करते हैं